सब्सक्राइब कीजिए, लर्न बेसिक्स को और बेल ऐकन को दबाईए, कुछ नया सीखने के लिए सब्सक्राइब करेंके चैनल की सब्सक्राइब काई लीजेए, पहले में ल्याइब के लाइब का kar तो गरें, को में इंके भी ग्लाइब काइब काई वेक्लब के लेखने इसको और इन जाएब का डिएए तो माइब में केभाव काऄесब। तो हम क्या करेंगे पहले इसको select कर लेंगे जब आप इसको select करेंगे तो चोट चोटे circle या square दिखाई पड़ेंगे इसका मतलब इमेज select हो गई जब इमेज select हो जाएगी तो ऊपर देखिए कई सारे नए option आपको मिलते हैं उनमें से एक option है यह image option का इस पर click कर दीजे और image option पर जब आप click करेंगे तो सबसे पहले हमें जाना है text wrapping पर right side में इधर देखिए text wrapping इस पर click कर दीजे और यहाँ से हम select कर लेंगे behind the text यह रहा behind the text इस पर click कर दीजे ठीक है उसके बाद इसको बंद कर देते हैं उसके बाद जाते ही नीचे adjustment में ठीक है adjustment के अंदर आपको इसको light कर दिया थोड़ा सा transparent कर दिया अब अपना text आप यहाँ पर जो मर्जी आप type कर सकते हैं तो इस आप देख सकते हैं कि logo ऐसे watermark यहाँ पर आ गया बस एक ही problem है अगर आपके पास ज्यादा pages है तो बार बार आपको यह logo उसमें add करना पड़ेगा ठीक है मतलब यह watermark आ